लेकिन समाचार विस्तार से सबसे पहले बात झारखंड की। और झारखंड की बात करें तो झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए NDA के बीच सीट शेयरिंग की घोषणा हो गई है। झारखंड में NDA गठबंधन के तहत बीजेपी अड़सठ, आजसू दस, जेडीयू दो और लोजपा रामविलास एक सीट पर चुनाव लड़ेगी।
झारखंड विधानसभा चुनाव को लेकर NDA के बीच सीटों का बंटवारा हो गया है। रांची के प्रदेश भाजपा कार्यालय में शुक्रवार को भाजपा और आजसू ने प्रेस वार्ता के दौरान सीटों के बंटवारे की घोषणा की। केंद्रीय मंत्री और झारखंड में भाजपा के चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि राज्य के चुनाव में भाजपा, आजसू, जेडीयू और एलजेपी रामविलास पार्टी एक साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं। झारखंड में गठबंधन के तहत भाजपा अड़सठ सीटों पर चुनाव लड़ेगी, वहीं आजसू दस सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेगी। साथ ही जेडीयू को दो सीट दी गई है। इसके अलावा एलजेपी रामविलास पार्टी एक सीट पर चुनाव लड़ेगी।
भारतीय जनता पार्टी, आजसू, जनता दल यू और एलजेपी झारखंड में मिलकर चुनाव लड़ेंगे। आपस में चर्चा हमारी पूरी हो चुकी है, सीट शेयरिंग पर भी सहमति है। जल्दी हमारे उम्मीदवार घोषित होंगे, चुनाव के अभियान में हम कूदेंगे।
जेडीयू को तमाड़ और जमशेदपुर पश्चिमी सीट दी गई है, जबकि चिराग पासवान की पार्टी एलजेपी रामविलास को चतरा की सीट दी गई है। इस बीच असम के मुख्यमंत्री और झारखंड के लिए भाजपा के सह प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा ने कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में झारखंड में NDA की सरकार बनने जा रही है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का नेतृत्व में झारखंड में NDA का सरकार बनेगा और इसीलिए गठबंधन होना जरूरी थे। आज गठबंधन का स्वरूप सबका सामने आ चुका है और हम लोग गठबंधन का हिसाब से ही चुनाव लड़ूंगा।
झारखंड में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने इस मौके पर हेमंत सोरेन सरकार को घेरते हुए कहा कि आदिवासियों के नाम पर राजनीति करने वाले ये लोग उनकी जमीनों को लूटने में लगे हुए हैं। वहीं आजसू प्रमुख सुदेश महतो ने कहा कि झारखंड में बांग्लादेशी घुसपैठ हो रही है, जिसकी वजह से प्रदेश में आदिवासियों की जनसंख्या कम होती जा रही है।
जो व्यक्ति आदिवासियों के लिए राजनीति करते, बार बार आदिवासियों का नाम लेते हैं, लेकिन आज आदिवासियों की स्थिति क्या है? उनकी जमीन लूटी जा रही है।
क्योंकि कई मुद्दे हैं जो राज्य सरकार या अकेले राज्य सरकार से संभव नहीं है, तो भारत सरकार के साथ मिलकर भी हम इन चीज़ों का निराकरण चाहेंगे और राज्य की तरक्की में झारखंड एक बड़ा हिस्सा बने, ये तैयारी हमारी रहेगी।
गौरतलब है कि झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए दो चरणों में 13 नवंबर और 20 नवंबर को मतदान होना है।
झारखंड में विधानसभा चुनाव का ऐलान होने के बाद साथ ही राजनीति गर्मा गई है। सीट बंटवारे के तहत भाजपा झारखंड की अड़सठ सीटों पर चुनाव लड़ेगी। आजसू 10, जेडीयू 2 और लोजपा एक सीट पर चुनाव लड़ेगी। सीट शेयरिंग की घोषणा होने के बाद बीजेपी जल्दी उम्मीदवारों की नामों की घोषणा करेगी। अपने कैमरा सहयोगी विकास के साथ सोमेश पटेल, DDNews, झारखंड।
और अब खबर लेंगे।